प्रेश दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आप जैहिन दोस्तों नमस्कार एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल सरकारी जोब बैराकेश पर दोस्तों मिरा नाम आरकी यद्दा और आप देख रहे हैं सरकारी जोब बैरा सबस्क्राइब कर ले और बैल आइकन ओन कर ले आप देख सके हर एक सरकारी नोकरी की ताज अपड़ाइट सबसे पहले दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का जो नोटिफिक्शन आयो एर इंडिया लिमिटेट की तरफ से नोटिफिक्शन जारी क्या गय जिसमें एज लिमिट क्या है क्वालिफिक्शन क्या है कौन कौन आउदन कर सकता है पूरी परकिरिया इस्टेफ बाइस्टेफ इस वीडियो मां आपको बताने वाला हूं इसलिए प्लीज वीडियो को सुरू से लेकर लाश्ट तक देखिए फ्रेंट सबसे पहले मां आपक कस्टूमर सर्विस एजेंट के पदों के लिए वैकेंसी जारी की गई है वाकिन इंटर्वी के आदार पर आपका सलेक्शन किया जाएगा दोस्तों विबाग के ओफिसल वेबसाइट जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्कृप्शन में दे दिया जाएगा इस वेबसाइ की की बात करें तो उमिद्वारों को 21,000 रुपर पर मंद वेतन दिया जाएगा एज लिमिट उमिद्वारों की मिनिममम आयू 18 साल और मैक्सिमम आयू 30 साल यानि कम से कम 18 साल और 30 साल तक के कंडिडेट इसमें आवधन कर सकते हैं फ्रेंड्स एजुकेशन क्वालिफिकेश जिना होगा जिसको आप एक बार अच्छे से देख लेशा ड्रस को इसी के उपर आप अपना आवधन पत्र बेज सकते हैं फ्रेंड्स यहां से हम देख लेते हैं इंपोर्टन डेट्स जिसमें आप यह देख सकते हैं यह नोटिफिक्शन जारी क्या गया है 19 दिसंबर 2019 को जारी किया गया वाकिन इंट्रिव की जो डेट है वो 6 जनवरी 2020 मंडे को यानि सो मार को सुबह 800 बजे से लेकर दस सो बजे तक आपका इंट्रिव होगा 6 जनवरी 2020 को दोस्तों अभी ले चलते हम आपको ओफिशन नोटिफिक्शन के उपर फ्रेंड्स आप यहां से देख स प्रेंड्स आप यहां से देख सकते हैं नंबर वाकिन सी तीन पदों के लिए आपको आवधन करना है आवधन करने के बाद आपका जो सेलक्शन होगा वह वाकिन इंट्रिव का आदार पर सेलक्शन होगा 6 जनवरी 2020 सुबह 800 बजे से लेकर दस सो बजे तक आपका इंट्रि एजिबिल्टी क्वालिफिकेशन आपकी एक नो 2019 के आधार पर होगी मिनिममम एजुकेशन क्वालिफिकेशन ग्रेजिस होना चाहिए साथ में हिंदी और इंग्लिज और लोकल लेंग्वेज का ज्यान होना चाहिए दोस्तो इसके अंदर एक्सपरियen्स मीं महागा गया जिसके अंदर उमीध्वारन को कम से कम 1 साल का अगर एक्सपरियंस है तो वह है इसमें आधन कर सकते हैं दोस्तो का यहमिद्वार चाहिकेशन के अंदर क्यर्टेग्रिश वाल दिया गया है जनल कंडिगेट्स 90 2019 को मिनिम엄 18 साल और मैक्सिमम 25 साल की होने चाहिए OPC Category एकानुडियर्ट मिनिमं 18 साल और मैक्सिमम 28 साल SC-HD candidates मिनिमं 18 साल और मैक्सिमम 30 साल साल तक के एकानुडियर्ट आविदम कर सकते हैं दोस्तों आपको 12andis के अंदर 21,000 रुपाय प्रमंत दिया जाएगा जो आप यहां से देख सकते स्के इसके अंदर बेसिक पर उमीदवारों की साट अजार रूपए पलस सो परसंट आपको डी दिया जाएगा सात थार रूपए है ना पांस यानि काई कैसे पूरी परकेशा करने कि आ हैं यहां से दिखाई गई हैं आप यहां से अप्लाइ के बारे में पूरी जानकारी зły दोस्तो इसके लिए आपके पास ये डोकुमेंस होना बहुत जरूरी है नमबर एक पुरूफ है जो डेट वर्थ का पुरूफ होना चाहिए जिसमें 10th किलास की मारकशीट एजुकिशन क्वालिफिकिशन 10th किलास का काश सर्टिविगेट अगर only for SCHD और OBC कंडिडेट ये सर्टिविगेट लेके आएंगे बाकि experience सर्टिविगेट आपके पास होना से और दो password size की recent photo होने चाहिए ताजा photo जो अभी आपने बनवाई है दोस्तो इसके लिए आपको कुछ आवदन फीस भी देनी होगी एक अजार रुपे मातर आवदन फीस आपको इसके लिए देनी होगी आपको ये demand drop के दोरा ये amount पैड करना होगा आप Air India Limited के नाम से अपना demand drop बनवाएंगे एक अजार रुपे का फ्रेंट्स उमीद है आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी अगर दोस्त आपको वीडियो पसंद आई तो like, share, comment जरूर करना साथ के साथ ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब कर लो और बैल आइकोन उन कर ले ताकि आप देख सके हर एक सरकारिट नोकरी की ताज़ आपड़ेट सबसे पहले धन्यवाद लोस्त